हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल Amita Steno में। आज जो आपका क्लास होगा वो सब्जी का क्लास होगा। तो सब्जी का क्लास जो होता है वो संधि के, सॉरी, आज जो आपका क्लास होगा वो संधि का क्लास होगा। तो संधि में पहले आपको समझना है कि अगर संधि में कम से कम दो शब्द होते हैं, संधि में क्या होते हैं, दो शब्द। कोई भी संधि होता है तो दो शब्दों से मिलकर बना होता है, एक जिसमें संधि की जाती है और दूसरा जिसकी संधि की जाती है। एक जिसमें जिसमें संधि की जा रही है, जो कि एक पहला होगा जिसमें संधि की जाती है, और दूसरा हो जाता है जिसकी संधि की जा रही है। जिसमें संधि की जाती है उस शब्द को पूरा लिखना चाहिए, जिसमें संधि की जा रही है उस शब्द को पूरा लिखना चाहिए, पर जिस शब्द की संधि की जाती है उसका पहला अक्षर उस शब्द में संधि की संधि के आते संधि की जाती है तो इसके पहले, बाद और प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान पर शब्द के पास लिखना चाहिए। प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर शब्द के पास में लिखना चाहिए। तो आप देख लेंगे, जब पहले अगर संधि की जाएगी तो आरंभ में संधि की जाएगी, पहले संधि की जाएगी तो आरंभ स्थान क्या होगा, पहला स्थान में क्या लगेगा, तो ए लगेगा, पहला स्थान में ए लगेगा। जब पहले संधि होगी तो आरंभ में क्या लगेगा, तो आरंभ में लगेगा ए, और बीच में क्या लगेगा, ये ये ए लगेगा, ए या अ लगेगा। बीच में क्या लगेगा, ए या अ लगेगा, और अंत में क्या लगेगा, बड़ी। तो अगर पहले संधि की जाएगी तो पहले स्थान पे ए लगेगा, दूसरे स्थान पे होगा ए या ओ लगेगा, और तीसरे स्थान पे ई लगेगा। लेकिन अगर बाद में संधि की जाएगी तो पहले स्थान पे अ लगेगा, दूसरे स्थान पे ओ और तीसरे स्थान पे उ। तो इसको भी मैंने पेज सॉरी इसको भी मैंने क्लास 18 में बहुत ही स्थान बहुत ही अच्छे से बताया हुआ है। आप मेरा क्लास नहीं देखे होंगे तो स्पेशल क्लास मेरा 18 देख लेंगे, तो आपको कैसे आपको किस स्थान पे लगाना है स्वर, ये मैंने बताए हुए हैं, तो ये अच्छे से समझ में आ जाएंगे। तो यहाँ पे देख लेंगे, ये पहले स्थान पे पहले आएंगे, अगर संधि पहले कर रहे हैं तो पहले स्थान पे ए सॉरी ए, दूसरे स्थान पे ए या ओ, और तीसरे स्थान पे ई। अगर बाद में कर रहे हैं तो आ सॉरी अ आएगा पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे ओ और तीसरे स्थान पे बड़ी उ। तो अब इसे देख लेंगे, अगर आड़ी रेखाओं में, अगर आड़ी रेखा आता है तो आड़ी रेखाओं में पहले ऊपर की तरफ और बाद में नीचे की तरफ समझा जाता है। अगर इस संधि को आप कर रहे हैं आड़ी रेखाओं में तो पहले ऊपर की तरफ समझा जाता है और बाद में नीचे की तरफ समझा जाता है।
इन संधियों का प्रयोग उन शब्दों के लिए नहीं करना चाहिए जो छोटे हो और आसानी से लिखे जा सकते हो। संधि के कुछ आड़ी रेखाएं कौन सी हो गए? तो आड़ी रेखाएं कवर, म और न, म, न और अंग, ये आड़ी रेखाएं हैं। तो आड़ी रेखाओं में क्या कहा जा रहा है? तो पहले ऊपर की तरफ और बाद में नीचे की तरफ समझा जाता है। अगर इसका संधि की जाती है तो पहले ऊपर की तरफ बाद में नीचे की तरफ इसको समझा जाता है। इन संधियों का प्रयोग उन शब्दों के लिए नहीं होता है जो छोटे हों। तो चलिए आप देख लेंगे, आपके सामने बड़े बड़े शब्द जो आते हैं उनका संधि इसमें किया जाता है। तो परमेश्वर, तो परमेश्वर, तो परमेश्वर का संधि आपको करना है। तो परम जोड़ ईश्वर, तो संधि इसका करना है। तो परमेश्वर, तो पहले वाले को अगर आप संधि कर रहे हैं तो इसको पूरा लिखना होगा। तो यहाँ पे पर, यहाँ पे पर, परम, तो ये परम, ये पहले वाले को पूरा लिखना होगा परम। अब ईश्वर, ईश्वर को कैसे लिखना होगा? तो ईश्वर, ई, ई यहाँ पे देखेंगे कि कहाँ पे आए हुए हैं, तो बड़ी ई, अंत में बड़ी ई आती है तो इसे अंत में लगाना होगा। तो ई, तो ई कहाँ लगेगा? ई अंत में लगेगा। और पहला जो होता है, कोई भी पहला शब्द जिसमें आता है तो उसी को आप ले लेते हैं। तो पहला व्यंजन को आपको लेना है। तो ई स्वर देखिए कहाँ पे लग गया, अंत में लगेगा। और क्या आया हुआ व्यंजन? तो स। तो इस तरीका से ईश्वर, तो परमेश्वर, इस तरीका से इसका संधि होगा परमेश्वर का। अब आता है श्रद्धांजलि, तो श्रद्धान, इस तरीका से श्रद्धांजलि। तो श्रद्धांजलि का कैसे आपको संधि विच्छेद करना है? तो श्रद्धा जोड़ अंजलि, श्रद्धांजलि, तो श्रद्धांजलि, श्रद्धा जोड़ अंजलि, तो इसको आपको संधि विच्छेद करना है। तो इसमें आपको श्रद्धा, तो एक को आपको पूरा लिखना होता है। तो श्रद्धा आप लिख लेंगे पहले, श्र और ये हो गया धा, श्रद्धा, ये यहाँ पे श्रद्धा इस तरीका से अंजलि, तो अ आया हुआ है, अ देखेंगे कहाँ आया हुआ है, अ पहले स्थान पे, तो अ यहाँ पे पहले स्थान पे और उसके बाद न आया हुआ है, तो ये कहाँ पे लग जाएगा, इस तरीका से पहले स्थान पे मैंने लगाया हुआ है न के साथ, तो ये पहले स्थान पे आया हुआ है, इसलिए पहले स्थान पे न आया हुआ व्यंजन पहले, तो न लगा दिया। तो इस तरीका से इसे क्या पढ़ेंगे, श्रद्धांजलि।
अब आप देख लेंगे, आपके सामने आता है सिंहासन, सिंहासनारूढ़। तो सिंहासनारूढ़ का संधि विच्छेद कैसे आप करेंगे? तो सिंहासन पहले लिखेंगे और इसको आरूढ़, इतना बड़ा आउटलाइन अगर बनाएंगे तो ये बहुत बड़ा आउटलाइन बन जाएंगे, जैसे इसलिए इसको संधि विच्छेद करके छोटा किया जाता है और इसे आसानी से आउटलाइन बनाया जाता है। तो सिंहासनारूढ़, तो पहले तो सिंहासन बनाएंगे, सिंहासन, इस तरीका से सिंहासन बना बन गया। सिंहासन आरूढ़ आ रहा है तो अ, अ या आ पहले स्थान पे आएंगे और र, तो ये इस तरीका से पहले स्थान पे ये लग गए, तो सिंहासनारूढ़ इस तरीका से बनाए जाएंगे। अब आपके सामने आता है सिंहावलोकन। अब सिंहावलोकन ये जो हो गया सिंहावलोकन, तो इसका संधि विच्छेद कैसे आप करेंगे? तो सिंह प्लस अवलोकन, तो सिंहावलोकन, इतना बड़े हो गए ये, तो इसको आपको छोटा बनाना है, इसका आउटलाइन छोटा बनाना है। तो आप कैसे बनाएंगे? तो पहले सी इस तरीका से सी सिंह इस तरीका से आप लिख देंगे सिंह अवलोकन, तो अ पहले स्थान पे व, तो ये कहाँ पे आ जाएगा? इस तरीका से अवलोकन, इस तरीका से व, ये जो व होता है ये पहले स्थान पे मैंने बनाया हुआ है अवलोकन, तो सिंहावलोकन, ये आसानी से छोटे से आउटलाइन बन गए। तो आगे देख लेंगे महोत्सव, आपको बनाना है अगर महोत्सव, तो इस तरीका से महोत्सव का संधि विच्छेद कैसे करेंगे? तो महा जोड़ उत्सव, महोत्सव, तो महाजोड़ उत्सव, पहले तो आपको महा बनाना है, तो इस तरीका से महा, अब उत्सव, तो उ कहाँ पे आया हुआ है, तो ये देख लेंगे उ तीसरे स्थान पे आया हुआ है। उसके साथ त, त आया हुआ है तो त, इसको आप तीसरे स्थान पे यहाँ पे आपको रखना होगा और ये त, इस तरीका से महोत्सव। तो आप समझ गए होंगे कि पहले दूसरे तीसरे स्थान पे किस तरीका से, इस तरीका से बनाना है। पहला जो पहला आएगा उसको पहला को आपको पूरा बनाना है आउटलाइन। वो जो दूसरा आपका संधि विच्छेद होगा उसको आपको आ, उसको आपको जो है पहला व्यंजन को लिख करके आपको बना देना होगा। तो इस तरीका से बड़ी ही आसानी से बड़े जितने भी बड़े बड़े आते हैं सब उसको आप छोटा आउटलाइन बना सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप संधि विच्छेद बहुत ही अच्छी तरीका से समझ गए होंगे कि कैसे आपको संधि विच्छेद करनी है। तो चलिए, video कैसी लगी, video को आप लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।